Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ palak के पराठों की शानदार recipe. ठंड आ गई है और ठंड में पराठे खाना हर किसी को पसंद होता है। recipe स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। recipe स्टार्ट करते हैं। पालक के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम पालक को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, उसके डंठल तोड़ लेंगे और उसे दो से तीन बार अच्छे साफ पानी से धो लेंगे। उसके बाद हम गैस ऑन करेंगे और एक तपेली के अंदर पालक को बॉईल होने के लिए रख देंगे। पालक को बॉईल होने में मुश्किल से पाँच मिनट का टाइम लगता है। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पालक लिया है। 300 ग्राम पालक के अंदर एक गिलास पानी इनफ है। एक गिलास पानी हम इसके अंदर डाल देंगे। चाहे तो आप इसे ढक दें या ना ढकें तो भी चलेगा। सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे बॉईल करना है। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारा पालक जो है वो अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब एक बार हम इसे चेक कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा भी बॉईल नहीं करना है क्योंकि वैसे भी हमें इसे आटे के अंदर गूंथना है। ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसका ढक्कन लगाकर इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर तीन कटोरी gehun ka aata लिया है, इसे छान लिया है परात में। अब हम इसके अंदर सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच नमक। यहाँ मैंने आधा चम्मच जीरा और ajwain दोनों को मिक्स कर लिया है। अब उसे हाथों से हल्का सा क्रश करते हुए डालेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच lahsun ka paste, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इन सबको हम एक साथ आटे के अंदर डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा kali mirch powder भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं डाला है क्योंकि हम तीखा कम खाते हैं, ये आपकी चॉइस है। उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये बॉईल किया हुआ पालक। हमें फ़िलहाल सिर्फ पालक पालक को इसके अंदर डालना है, पानी को डायरेक्ट नहीं डालना है। पालक के अंदर का जो पानी है उसे हमें इसके अंदर छान के डालना है क्योंकि ये पानी न्यूट्रिएंट से भरपूर है, हमें इसे बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। हम इसी पानी से हमारे आटे को गूँथने वाले हैं। मैं इसे एक ग्लास में छान रही हूँ। ये देखिए मैंने इसे एक ग्लास में छान लिया है। अब हम इस पानी से आटा गूँथ लेंगे। हम थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर पानी ऐड करेंगे क्योंकि पालक के अंदर ऑलरेडी पानी है। हम चाहे किसी भी चीज़ के पराठे बनाएं, हमें पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करना होता है क्योंकि हमारा आटा जो है अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा लिक्विड हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, तो हमें पराठे बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। हमारे पराठे जो है चिपक सकते हैं। ये देखिए हमारा आटा गूँथ कर बिल्कुल रेडी है। मैंने इसमें दूसरे पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है, पालक के ही पानी से मैंने आटा गूँथ लिया है।
अब मैंने यहाँ पर एक पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। अब सबसे पहले हम छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे आटे के, जितने बड़े या छोटे आपको पराठे बनाने हैं उतने। अब मैंने एक बॉल बना लिया है आटे का और इस तरह से उसे फ्लैट कर दिया है, जैसे हम अपनी भाषा में गिर्री भी बोलते हैं। अब हम उसे एक गोल शेप में बेल लेंगे, राउंड शेप में। उसके बाद हम इसके ऊपर ऑयल या घी अप्लाई करेंगे, जो भी आपको खाना है। मैं यहाँ पर ऑयल अप्लाई कर रही हूँ। देखिए मैंने राउंड शेप बना दिया है। उसके बाद इसे इस तरह से दो बराबर पार्ट में डिवाइड करते हुए इसे फोल्ड कर दिया है। अब इसके ऊपर भी हमें ऑयल या घी अप्लाई करना है। उसके बाद वापस इसका एक पॉइंट पकड़ते हुए दूसरे पॉइंट से मिला देना है और इसे अपनी फिंगर्स की हेल्प से अच्छे से प्रेस कर देना है। उसके बाद इसके ऊपर वापस हम सूखा आटा लगाएंगे और इसे बेल लेंगे, जितना मोटा या पतला आपको खाना है। ये हमने ट्रायंगल शेप बनाया है। आप अपने पराठे को जो चाहे वो शेप दे सकते हैं, चाहे वो ट्रायंगल हो, चाहे स्क्वायर हो, चाहे वो सर्कल हो। ऐसा नहीं कि आप अपने पराठे को भारत का नक्शा ही बना दें। <laughs> अब आपका ट्रायंगल शेप का पराठा बिल्कुल रेडी है तवे पर फ्राई होने के लिए। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। अब ये अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे हमारा पराठा। अब इसको एक साइड से थोड़ा सा सिकने देंगे। ये देखिए ये थोड़ा सा सिक चुका है। मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम किया हुआ है। जैसे ये एक तरफ से थोड़ा सा सिक जाएगा हम इसे टर्न कर देंगे और इसके ऊपर ऑयल या घी अप्लाई करेंगे। मैं यहाँ पर बिल्कुल हल्का हल्का ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन ये सब अपनी अपनी चॉइस है। मुझे यहाँ कम पसंद है इसलिए मैं यहाँ पर कम डाल रही हूँ। ये देखिए हम इस तरह से पराठे को अलट पलट करते हुए इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए हमारा यम्मी palak ka paratha बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे डायरेक्ट प्लेट में ना निकालें, प्लेट के ऊपर टिश्यू पेपर या कोई भी प्लेन वाइट ब्लैंक पेपर बिछाएं, उसके ऊपर निकालें। अब मैं आपको एक दूसरा पराठा बनाकर बता रही हूँ। ये मैंने राउंड शेप में बनाया है। अब इसे भी हम सेम उसी तरह से सेकेंगे, एक तरफ से थोड़ा सा सिकने देंगे, उसके बाद इसे टर्न करेंगे और उसके ऊपर ऑयल या घी अप्लाई करेंगे। आप इन यम्मी पालक के पराठे को टमाटर की चटनी या फिर कोई भी सूखी सब्जी के साथ सर्व करें। ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन देते हैं टमाटर की चटनी के साथ। और आप मेरी इस recipe को ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और आपको मेरी ये recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए हमारा दूसरी टाइप का पराठा भी बनकर बिल्कुल रेडी है।
वाह, कितना यम्मी लग रहा है। ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी भी है। ये देखिए, मैंने सारे पराठे बनाकर रेडी कर लिए हैं। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं या फिर आप मेरे चैनल पर जाकर मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। उसके अलावा मैंने टमाटर की चटनी की recipe आई बटन में मेंशन कर दी है, आप उसे क्लिक कर भी वहां जाकर देख सकते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।